नमस्कार दोस्तों, Rpsc जो कि राजस्थान में एग्ज़ाम कंडक्ट करवाती है, तो Rpsc राजस्थान में जो भी एग्ज़ाम कंडक्ट करवाती है उनके लिए इन्होंने वन टाइम रजिस्ट्रेशन स्टार्ट कर दिया। ये जो इन्होंने इसका स्टार्टअप किया है वो 10 जनवरी से शुरू कर दिया है। तो वन टाइम रजिस्ट्रेशन का फ़ायदा क्या होगा my dear friend? For example एक साल में आपके 10 वैकेंसी आती है, ठीक है। वैसे तो देखो राजस्थान 10 वैकेंसी कभी निकालता नहीं है, फिर भी मान लो 10 वैकेंसी आती है, तो 10 वैकेंसी में आप अप्लाई करते हो तो 10 ही वैकेंसी में आपको अपना नाम पता बार बार देना होता है। तो क्या होता है, कई बार साइट भी बिजी होती है और इनमें टाइम भी देखो बहुत ज़्यादा कंज्यूम होता है, इसमें टाइम भी काफ़ी ज़्यादा लगता है। तो इसके लिए राजस्थान सरकार ने क्या किया कि वन टाइम रजिस्ट्रेशन, मतलब एक बार आप रजिस्टर करके अपना नाम पता, ठीक है, अपना जेंडर वगैरह, छोटे बड़े डॉक्यूमेंट, आपके आधार कार्ड की डिटेल, वो सारी एक बार आप दे सकते हो। तो इसके बाद क्या होगा कि जब भी अगली बार आप फॉर्म भरो किसी का तो डायरेक्ट वो डिटेल तो सेव रहेगी, आपको जो एडिशनल दो तीन जो डिटेल चाहिए होगी वही आपको रखनी पड़ेगी। तो इससे आपका टाइम कंज्यूम होगा, ठीक है, और आप अपना फॉर्म भी फटाफट भर सकते हो। क्योंकि कई बार क्या होता है कि ई मित्र पर जाते हो, बहुत सारी भीड़ होती है, आप अपना एग्जाम फॉर्म भरवाने जाते हो तो जल्दी जल्दी में कुछ कुछ त्रुटि रह जाती है, तो फिर से आपको फॉर्म जब करेक्शन आता है तब करना पड़ता है, या कई बार आप गलती नहीं सुधार पाते और फाइनल में जब सिलेक्शन होता है तो वहाँ पर वो प्रॉब्लम क्रिएट करता है और कई सारे बच्चों का वहाँ पर सिलेक्शन नहीं होता है। तो इसलिए वन टाइम रजिस्ट्रेशन काफ़ी अच्छा स्टार्टअप है, जिस प्रकार एसएससी में होता है, यही सेम प्रोसेस एसएससी में भी होती है। इसमें आपको जन्म तिथि, पिता का नाम, जेंडर, मोबाइल नंबर के विवरण देना होगा, ठीक है। इसके बाद आपने अगर पहले से कोई एस एस I D बता बना रखी है तो वो भी आई डिटेल वहाँ आ जाएगी, रोल नंबर, ये जो सारी जितनी भी डिटेल है ना, पैन कार्ड, वोटर आईडी, जो भी आपके जो डाटा अपलोड करना होगा वो एक बार आप अपलोड कर दोगे, उसके बाद ये क्या करेगा, फ़ोन पर ओटीपी से आपका वेरीफाई कर लेगा, ठीक है। तो इससे क्या होगा, आपका टाइम बचेगा, ठीक है। और सबमिट करते हो तो उसमें भी बहुत सारा टाइम लगता है, वन बाई वन, तो कुल मिला के आपका टाइम कंज्यूम होना कम हो जाएगा और फिर ई मित्र पर जाने की भी ज़रूरत नहीं है, आप अपने फ़ोन से भी इजीली पढ़ लोगे। Thank you.